बच्चों तो सेवन्थ क्लास मैथ की जो न्यू बुक है, आज इसकी मैं स्टार्ट करवा रही हूँ exercise 2.8। चैनल पर न्यू है, फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो करते हैं इसको क्वेश्चन नंबर वन। इसमें कहा गया है factorise the following by using middle term breaking. ये जो मिडिल टर्म है इसको ब्रेक करते हुए हमने इसके बनाने हैं फैक्टर्स। अब फैक्टर्स बनाते किस तरह हैं, इसका बेसिक रूल क्या है, आप लोग प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं, मैं अगेन भी यहाँ पे बताती हूँ आपको, फिर आपके लिए फैक्टर्स को समझना आसान हो जाएगा। फैक्टर बनाने का तरीका ये होता है कि यहाँ पे ये जो पहला और आखिरी नंबर होता है ना, इनका हम मल्टी मल्टीपल बनाते हैं। हमने दो ऐसे नंबर लेने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर आए और प्लस माइनस करने से माइनस टेन आए। अगर अब देखें मैं दो नंबर ले लूँ माइनस सिक्स और माइनस फोर, तो आंसर माइनस टेन आएगा, लेकिन यहाँ पे मैं अगर साथ एक्स लूँ six x minus four x, multiply करने से क्या आएगा, प्लस हो जाएगा माइनस माइनस और सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर एक्स और एक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा। मतलब आपने दो ऐसे नंबर लेने हैं जिनको सम प्लस या माइनस करने से सेंटर वाली वैल्यू बने और मल्टीप्लाई करने से पहली और आखिरी ये वैल्यू बने। तो अब यहाँ पे दो फैक्टर्स बनेंगे सिक्स और फोर, तो हम लिख सकते हैं x square minus six x minus four x, तो ये आ जाएगा माइनस टेन एक्स और सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर, ये plus twenty four x square भी बन जाएगा और ये प्लस ट्वेंटी फोर। इसी तरह जस्ट हमने मिडिल टर्म को ब्रेक कर दिया दो पार्ट्स में, टेन एक्स की जगह पे लिख दिया माइनस सिक्स एक्स और minus four x. Minus six क्यों लिखा, क्योंकि बड़ी वैल्यू के साथ माइनस होगा तो यहाँ पे माइनस टेन बनेगा। अब पहली दोनों वैल्यू में से कॉमन एक्स है, एक्स कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे एक एक्स रह जाएगा अंदर और यहाँ पे एक्स कॉमन आ गया माइनस सिक्स रह गया। अब जो वैल्यू यहाँ पे है इसमें भी वही वैल्यू बनाएंगे तो फैक्टर्स ठीक होंगे। अब हमने यहाँ पे एक्स बनाना है, यहाँ पे सिक्स बनाना है, तो माइनस फोर कॉमन लेंगे ताकि अंदर यहाँ पे प्लस की जगह माइनस बन जाए। तो यहाँ पे एक्स और plus minus minus sign change हो जाएंगे और चार छः बार चौबीस। तो अगर आपके ये दो फैक्टर्स बिल्कुल ठीक बन गए, सेम बन गए, तो मतलब हमारे फैक्टर्स बिल्कुल ठीक हैं। तो अब यहाँ से दो फैक्टर्स बन गए, एक ये लिख लेंगे एक्स माइनस फोर वाला और दूसरा जो ये दोनों सेम हैं इन दोनों में से एक एक्स माइनस सिक्स लिख लेंगे। तो यही इसके फैक्टर्स होंगे जो मिडिल टर्म को ब्रेक करने से बनेंगे, माइनस सिक्स वाला और ये माइनस फोर वाला। तो यही इसका आंसर होगा। तो इसके बाद है बच्चों पार्ट नंबर टू, जिसमें कहा दिया गया है x square plus three x minus forty. अब हमने दो ऐसे फैक्टर बनाने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से फोर्टी एक्स स्क्वायर आए और प्लस माइनस करने से थ्री आए। अगर मैं फाइव और फोर फाइव एक्स और ले लूँ थ्री एक्स, सॉरी अगर मैं यहाँ पे ले लूँ एट एक्स और थ्री एक्स, एट में से थ्री माइनस करेंगे तो एट में से थ्री तो फाइव आएगा, इस तरह फैक्टर नहीं बनेंगे। अगर हम एट में से फाइव को माइनस कर दें फिर थ्री आएगा, आठ पाँच बार चालीस, फोर्टी एक्स स्क्वायर भी बन जाएगा और माइनस करने से थ्री एक्स भी आ जाएगा। तो इस टर्म को हम ब्रेक कर सकते हैं, दो इसके ये फैक्टर्स बना सकते हैं, एक्स स्क्वायर थ्री एक्स आ जाएगा फाइव एक्स Eight x sorry minus five x. Eight x में से जब फाइव एक्स निकालेंगे तो आंसर आएगा प्लस थ्री एक्स और मल्टीप्लाई करने से फोर्टी भी बन रहा है। दो ऐसे फैक्टर्स बनाने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से ये वैल्यू बने और प्लस माइनस करने से ये बने। तो पहली दोनों वैल्यूज़ में से एक्स कॉमन, यहाँ पे एक्स प्लस एट रह गया। अब यहाँ एक्स प्लस एट है तो यहाँ पे भी एक्स प्लस एट बनाना है, माइनस कॉमन लेंगे और साथ फाइव कॉमन ले सकते हैं। तो एक्स माइनस माइनस अब अंदर प्लस रह गया और फाइव एट आर फोर्टी, पाँच आठ बार चालीस हो गया। तो दोनों फैक्टर्स ठीक बन गए, इट मीन्स हमारे ये फैक्टर्स बिल्कुल ठीक हैं। तो यहाँ पे एक्स माइनस फाइव आ जाएगा और एक्स प्लस एट, ये इसके दो फैक्टर्स बन जाएंगे, यही इसका आंसर होगा। तो इसके बाद है बच्चों पार्ट नंबर थ्री। अब इसमें हमने कौन से दो ऐसे फैक्टर्स बनाने हैं, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। अब हमने दो ऐसे फैक्टर लेने हैं जिनको प्लस या माइनस करने से एट आए और मल्टीप्लाई करने से ट्वेल्व आए, और छः और दो आठ और छः दो बार बारह, तो मतलब इसके दो फैक्टर्स बनेंगे, एक सिक्स और एक टू। तो हम इसकी जगह पे लिख सकते हैं एट एक्स की जगह पे six x plus two x, तो ये आ जाएगा एट एक्स और मल्टीप्लाई करने से ये वैल्यू भी बन रही है जो इन दोनों का प्रोडक्ट है ट्वेल्व एक्स स्क्वायर वो भी बन रहा है, और ये प्लस थ्री। इसी तरह इस मिडल टर्म को हमने दो टर्म्स में ब्रेक कर दिया। अब पहली दोनों जो टर्म है इनमें से हम कॉमन लेंगे तो कॉमन ले सकते हैं टू, दोनों में टू है सात एक्स है, तो यहाँ पे टू टू ज़ार फोर हो गया, एक एक्स रह गया, एक्स तो कॉमन आ गया लेकिन टू थ्री ज़ार सिक्स हो गया। अब यहाँ पे भी वही सेम वैल्यू बनानी है हमने फैक्टर, तो जस्ट वन कॉमन लेंगे ताकि अंदर सेम बन जाए टू एक्स प्लस थ्री। तो ये दोनों फैक्टर्स बिल्कुल सेम बन गए, इट मीन्स हमारे ये वाले फैक्टर्स बिल्कुल ठीक हैं। तो अब यहाँ पे दो फैक्टर्स, एक हम टू एक्स प्लस वन लिख लेंगे और एक इन दोनों में से जो सेम है वो लिखेंगे टू एक्स प्लस थ्री, यही इसका आंसर होगा। या इस तरह भी हम सम टाइम ये कह देते हैं कि ये two x plus three common आ गया, अंदर टू एक्स प्लस वन रह गया, या ये फैक्टर लिख दें या ये, इस तरह करके ये दो फैक्टर्स इसके बन जाएंगे। इसके बाद है बच्चों पार्ट नंबर फोर। अब इसमें दो फैक्टर्स बनाने हैं जो इनका मल्टीपल हो और प्लस माइनस करने से सेवन आए, तो टेन एक्स स्क्वायर बनाना है हमने, पाँच दो बार दस, तो पाँच और दो सात, मतलब इसके दो फैक्टर बनेंगे, एक फाइव और एक two. X square plus five x plus two x, answer आएगा सेवन एक्स और मल्टीप्लाई करने से टेन एक्स स्क्वायर भी बन रहा है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन और सात एक्स स्क्वायर भी आ जाएगा प्लस टेन। इसी तरह इसको हमने दो टर्म्स में ब्रेक कर दिया, यहाँ से पहले में से इन दोनों में से एक्स कॉमन, यहाँ पे एक एक्स रह गया, एक्स कॉमन आया, यहाँ पे फाइव रह गया। अब इन दोनों में से भी वो वैल्यू कॉमन लेनी है ताकि अंदर एक्स प्लस फाइव ही बने, टू कॉमन ले सकते हैं, यहाँ एक्स रह गया और टू फाइव ज़ार टेन, तो दोनों फैक्टर्स बिल्कुल सेम आ गए, इट मीन्स हमारे फैक्टर्स बिल्कुल ठीक बन गए हैं। तो यहाँ से हम एक्स प्लस टू लिख लेंगे एक फैक्टर और एक ये वाला जो इन दोनों में से एक एक्स प्लस फाइव या एक्स प्लस फाइव कॉमन ले लें तो अंदर एक्स प्लस टू बाकी बचता है, ये इसके दो फैक्टर्स बन गए। बच्चों इसके बाद है पार्ट नंबर फाइव जिसमें दिया गया x square plus two x minus eight. अब हमने दो ऐसे फैक्टर लेने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से माइनस एट आए और प्लस माइनस करने से टू आए। अगर फोर और टू दो फैक्टर्स ले लें तो फोर टू ज़ार एट बनेगा और फोर माइनस टू कर दें तो टू भी आ जाएगा। तो फोर और टू हम इसके दो फैक्टर्स ले सकते हैं, x square plus four x minus two x.
प्लस फोर लिया ताकि ऊपर वैल्यू के साथ प्लस भी हमारा आंसर में आए। चार में से दो गए दो और मल्टीप्लाई करेंगे plus minus minus four two ज़ार एट एक्स स्क्वायर भी आ जाएगा साथ माइनस एट इसी तरह। इसके दो फैक्टर्स बन गए फोर और टू। पहले दोनों में से एक्स कॉमन, यहाँ पे एक एक्स रह गया, एक्स कॉमन आ गया, यहाँ पे जस्ट फोर रह गया। अब यहाँ पे भी हमने एक्स प्लस फोर ही बनाना है तो माइनस टू कॉमन ले लेंगे ताकि अंदर यहाँ पे प्लस बन जाए। तो यहाँ पे एक एक्स रह गया, माइनस माइनस प्लस हो गया और टू फोर ज़ार एट, दोनों फैक्टर्स बिल्कुल सेम आ गए, इट मीन्स फैक्टर्स बिल्कुल ठीक बन गए हैं। तो यहाँ पे एक्स माइनस टू एक फैक्टर बन गया और एक इन दोनों में से लिख लेंगे हम एक्स प्लस फोर, जिस तरह प्रीवियस पार्ट्स में लिखा है यही इसके दो फैक्टर्स होंगे। तो इसके बाद है पार्ट नंबर सिक्स जिसमें कहा गया है y square plus three y minus ten. इसके दो फैक्टर्स बनाने हैं, हमने दो ऐसे नंबर लेने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से माइनस टेन आए और प्लस माइनस करने से थ्री आए। तो फाइव टू ज़ा टेन और फाइव में से टू गए थ्री, तो इसके दो फैक्टर्स बन सकते हैं फाइव और टू। तो हम यहाँ पे लिखेंगे वाई स्क्वायर और इस थ्री वाई की जगह पे लिख सकते हैं five y minus two y, तो आंसर आएगा प्लस थ्री वाई और ये वाला माइनस टेन इसी तरह। तो ये दो फैक्टर्स आ गए। अब यहाँ से इन दोनों में से वाई कॉमन ले सकते हैं, पहले दोनों में से यहाँ पे एक वाई रह गया, वाई कॉमन आ गया तो यहाँ पे जस्ट फाइव रह गया। अब यहाँ पे भी हमने सेम वाई प्लस फाइव बनाना है तो माइनस टू ही कॉमन लेंगे ताकि अंदर प्लस भी आ जाए, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और टू फाइव ज़ार टेन। तो अब इसके दो फैक्टर्स बन जाएंगे, एक वाई माइनस टू और एक ये वाला वाई प्लस फाइव। तो ये इस तरह इसके दो फैक्टर्स बन जाएंगे। हमने इसको फैक्टराइज करना था मिडिल टर्म को ब्रेक करते हुए। तो इसके बाद है पार्ट नंबर सेवन जिसमें दिया गया है twenty five x square plus five x minus two. अब हमने दो ऐसे फैक्टर्स बनाने हैं जिनको प्लस माइनस करने से फाइव आए और मल्टीप्लाई करने से twenty five to ज़ार फिफ्टी, फिफ्टी एक्स स्क्वायर आए। तो दस पाँच बार पचास और दस में से अगर पाँच निकाल दें तो पाँच ही आता है। तो दो फैक्टर्स इसके ये बना सकते हैं ten x, ten x minus five x, ten में से फाइव के फाइव और मल्टीप्लाई करेंगे टेन फाइव ज़ार फिफ्टी और ये जो इस तरह ये माइनस है ये माइनस फिफ्टी एक्स स्क्वायर भी बन जाएगा, साथ माइनस टू इसी तरह आ गया। अब पहली दोनों टर्म्स में से हमने देखना है कि कॉमन क्या है, फाइव एक्स कॉमन ले सकते हैं क्योंकि टेन और ट्वेंटी फाइव दोनों फाइव के टेबल में आती हैं। तो यहाँ पे फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, एक एक्स रह गया, यहाँ से एक्स कॉमन आ गया फाइव टू ज़ार टेन। अब यहाँ पे भी सेम यही फैक्टर बनाना है, फाइव एक्स माइनस टू है लेकिन हम माइनस वन अगर कॉमन लें तो अंदर प्लस बन जाएगा फाइव एक्स प्लस टू। तो दोनों फैक्टर्स बिल्कुल सेम हो गए। तो यहाँ से अब हम दो फैक्टर्स लिख देंगे फाइव एक्स माइनस वन और दूसरा इन दोनों में से ये आ जाएगा फाइव एक्स प्लस टू। यही इसका आंसर होगा, जस्ट इसके फैक्टर्स बनाने थे। तो बच्चों अब हम कर रहे हैं इसका पार्ट नंबर एट। तो अब तक आपको फैक्टर्स बनाने आ गए होंगे इंशाल्लाह, होप सो। तो अब मल्टीप्लाई करते हैं हम इन दो को, हमारा आंसर क्या आता है माइनस थर्टी एक्स स्क्वायर। तो हमने दो ऐसे फैक्टर बनाने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से ये आए और प्लस या माइनस करने से थर्टीन आ जाए।
तो ये दो नंबर्स हमें चाहिए, मल्टीप्लाई करने से माइनस थर्टी चाहिए और प्लस या माइनस करने से थर्टीन चाहिए। तो पंद्रह दो बार तीस, पंद्रह में से दो निकाल दें तो तेरह, मतलब इसके दो फैक्टर बन सकते हैं, एक फिफ्टीन और एक टू। थर्टीन को हम ब्रेक कर सकते हैं फिफ्टीन और टू में। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि fifteen x minus two x, तो आंसर आएगा थर्टीन। और फिफ्टीन टू ज़ार जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस थर्टी एक्स स्क्वेयर भी बन जाएगा। अब माइनस फाइव इसी तरह इसके साथ लिख देंगे। अब इन दोनों में से कॉमन देखेंगे, थ्री के टेबल में दोनों आते हैं, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन भी होता है, तो थ्री एक्स कॉमन। अब यहाँ पे वैल्यू रह गई टू, क्योंकि थ्री टू ज़ार सिक्स होता है, एक एक्स कॉमन आ गया, यहाँ पे एक एक्स रह गया, एक्स कॉमन आ गया, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन हो गया। अब यहाँ पे भी सेम वैल्यू बन रही है, जस्ट हम माइनस वन कॉमन ले लेंगे। आपको मैंने स्टार्ट में बताया है कि अगर यहाँ पे दोनों फैक्टर्स सेम बन जाएं तो हमारे ये वाले फैक्टर्स बिल्कुल ठीक होते हैं। तो हम माइनस वन कॉमन लेंगे तभी दोनों सेम बनेंगे। अब यहाँ पे दो फैक्टर्स बन जाएंगे, एक थ्री एक्स माइनस वन और एक टू एक्स प्लस फाइव, यही इसके दोनों फैक्टर्स होंगे। इसके बाद है पार्ट नंबर नाइन, इसमें फैक्टर्स बनाने हैं two x power four plus x square minus three. तो दो ऐसे नंबर लेने हैं जिनको थ्री टू ज़ार six minus six x power four आए मल्टीप्लाई करने से और प्लस माइनस करने से एक्स स्क्वायर आए, और थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री में से टू निकाल दें तो एक एक्स स्क्वायर ही बचेगा। तो हम दो फैक्टर्स इसके बना लेंगे टू एक्स पावर फोर। इसी तरह इस टर्म को दो टर्म्स में ब्रेक करेंगे, three x square minus two x square. तो मल्टीप्लाई अगर करें थ्री टू ज़ार सिक्स, एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर एक्स फोर आ जाएगा। अगर माइनस करें थ्री में से टू तो एक एक्स स्क्वायर आ जाएगा। इस तरह ये दो फैक्टर्स इसके बन सकते हैं। तो अब पहली दोनों टर्म्स में से कॉमन आना है, यहाँ पे कॉमन टू और थ्री है, मतलब टू और थ्री तो कॉमन नहीं ले सकते, एक्स स्क्वायर इसमें भी है, एक्स स्क्वायर इसमें भी है, तो एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे एक टू एक्स स्क्वायर रह गया, यहाँ पे एक्स स्क्वायर कॉमन आ गया, जस्ट थ्री रह गया। अब यहाँ पे माइनस वन कॉमन ले लेंगे और यहाँ पे two x square plus three, तो ये दोनों फैक्टर्स सेम बन गए, इतनी हमारे ये वाले फैक्टर्स बिल्कुल ठीक हैं। तो अब यहाँ से दो फैक्टर्स आएंगे, एक एक्स स्क्वायर माइनस वन और एक इन दोनों में से two x square plus three, ये इसके दो फैक्टर्स बन गए। यही हमने बनाने थे मिडल टर्म को ब्रेक करके इसके दो फैक्टर्स। तो इसके बाद है पार्ट नंबर टेन, जिसमें दिया गया है two L square minus three L minus five. तो इसके दो फैक्टर्स बनाने हैं, फाइव और टू को अगर मल्टीप्लाई करें तो माइनस फाइव टू ज़ा टेन एल स्क्वायर आता है हमने। तो बच्चों यहाँ पे दो ऐसे फैक्टर्स लेने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से माइनस टेन एल स्क्वायर आए और प्लस माइनस करने से थ्री एल आए। तो फाइव टू फाइव में से टू गए थ्री और फाइव टू ज़ा टेन, तो हम दो फैक्टर्स बना सकते हैं, फाइव एल प्लस फाइव में से टू निकालें तो थ्री एल। अब माइनस बड़ी वैल्यू के साथ क्यों रखा है, फाइव में से टू निकालेंगे तो माइनस थ्री तब आएगा, अगर हम plus five L minus two L करेंगे तो गलत हो जाएगा, हमें यहाँ पे माइनस थ्री एल चाहिए, इस वजह से फाइव के साथ माइनस लिखा है और ये वाला माइनस फाइव इसी तरह। अब पहली दोनों टर्म्स में से जस्ट एल कॉमन है तो यहाँ पे टू एल रह गया, यहाँ से एल कॉमन आ गया और फाइव रह गया। अब यहाँ से हम वन अगर कॉमन ले लें तो अंदर दोनों फैक्टर्स सेम बन जाएंगे। यहाँ पे हमने देख के वो वैल्यू कॉमन लेनी होती है जो इन दोनों फैक्टर्स को बिल्कुल सेम बनाए। तो प्लस वन कॉमन लेने से ही ये दोनों फैक्टर्स सेम बन जाएंगे। तो दो फैक्टर्स आ गए, एक एल प्लस वन और एक इन दोनों में से लिख लेंगे, ये आ जाएगा टू एल माइनस फाइव। यही इसका आंसर होगा। यहाँ पे हमने जस्ट इसके दो फैक्टर्स बनाने थे। तो इसके बाद पार्ट नंबर इलेवन है, तो इसमें फैक्टर्स किस तरह बनाएंगे, ten three ज़ार thirty minus thirty m square minus thirty m square. तो बच्चों हमने ऐसे दो फैक्टर्स लेने हैं जिनको प्लस माइनस करने से थर्टीन आए और मल्टीप्लाई करने से थर्टी आए। तो पंद्रह दो बार तीस, पंद्रह में से दो निकालेंगे तो बाकी आ जाएगा तेरह। ये हम पहले भी इस तरह का क्वेश्चन कर चुके हैं, जिस तरह हमने यहाँ पे किया था पार्ट नंबर एट में, पंद्रह में से दो निकाले तेरह, तो मल्टीप्लाई करने से फाइव सिक्स आर थर्टी बना था। अब सेम इस पार्ट में भी टेन थ्री ज़ार थर्टी और फिफ्टीन में से हम अगर टू को मल्टीप्लाई कर दें तो वो थर्टी, फिफ्टीन में से टू निकाल दें तो थर्टीन। तो दो फैक्टर्स बना लेंगे, टेन एम स्क्वायर इसकी जगह पे लिख सकते हैं minus fifteen m plus two m. तो पंद्रह में से दो के बाकी बच गए तेरह। अब माइनस फिफ्टीन क्यों लिखा है, ताकि आंसर माइनस थर्टीन आए, बड़ी वैल्यू के साथ यहाँ पे <coughs> माइनस लिख दिया है, फिर माइनस थ्री इसी तरह आ गया। अब जो पहले वाली दोनों टर्म्स हैं, इन दोनों टर्म्स में से फाइव कॉमन ले सकते हैं, क्योंकि फाइव के टेबल में टेन भी आता है, फिफ्टीन भी आता है। एम कॉमन आ गया, साथ फाइव कॉमन आ गया, फाइव टू ज़ा टेन, एक एम अंदर रह गया और फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, यहाँ से एम कॉमन आ गया, ये वैल्यू आ गई। अब यहाँ पे जो फैक्टर है, यहाँ पे भी अगर सेम बने तो हमारे फैक्टर्स ठीक होते हैं, तो सेम तो बन गए हैं, जस्ट हम अगर प्लस वन कॉमन ले लें इसमें से तो अंदर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, टू एम माइनस थ्री ही रहेगा। तो अब दो फैक्टर्स आ जाएंगे, एक फाइव एम प्लस वन और दूसरा हम इन दोनों में से लिख लेते हैं, दूसरा फैक्टर होगा टू एम माइनस थ्री, यही इसका आंसर होगा। इसके बाद इस एक्सरसाइज का लास्ट पार्ट है पार्ट नंबर ट्वेल्व। इसके भी हम उसी तरह ही फैक्टर्स बनाएंगे। जो फैक्टर्स बनाने का रूल होता है, पहले और आखिरी को मल्टीप्लाई करते हैं, जो आंसर आ जाए वही यहाँ पे दो फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करने से आना चाहिए। तो पहले मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं, पाँच चार बार बीस, ज़ीरो पाँच एक बार पाँच छः सात सत्तर, तो मतलब सेवेंटी और साथ ये एम स्क्वायर भी है, तो क्योंकि यहाँ पे फोर्टीन एम स्क्वायर था, ये एम स्क्वायर आ गया। अब हमने बच्चों दो ऐसे फैक्टर्स बनाने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने से सेवेंटी एम स्क्वायर आए और प्लस माइनस करने से थर्टी सेवन एम आए। तो थर्टी फाइव, पैंतीस में से दो निकालें, सैं-, पैंतीस में दो जमा करें सैंतीस, पैंतीस को अगर हम पैंतीस minus thirty five minus two करें माइनस थर्टी सेवन तब बनेगा, और थर्टी फाइव को टू से मल्टीप्लाई कर दें तो वो सेवेंटी भी बन जाएगा। तो हम इस थर्टी सेवन के दो फैक्टर्स बना सकते हैं, एक माइनस थर्टी फाइव एम और एक माइनस टू एम। तो minus minus plus minus thirty five और minus two minus thirty seven भी आ जाएगा, और मल्टीप्लाई करने से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और थर्टी फाइव टू ज़ार सेवेंटी एम स्क्वायर भी आ जाएगा। फिर इसके बाद ये प्लस फाइव इसी तरह लिख लेंगे। इस मिडल टर्म को हमने दो टर्म में ब्रेक किया, जिसका सम ये बन रहा है और जिसकी मल्टीप्लाई करने से ये वैल्यू भी बन रही है। तो अब हमने देखना है कि इनमें से कॉमन क्या है, तो सेवन एम कॉमन ले सकते हैं।
सेवन टू ज़ार फोर्टीन, एक एम स्केयर था, एम कॉमन आ गया, यहाँ पे एक एम रह गया और सात पाँच बार पैंतीस, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, एम कॉमन आ गया। अब यहाँ पे फैक्टर सेम बनाना है हमने, जो यहाँ पे बना है तभी हमारे फैक्टर्स ठीक होते हैं, तो हम माइनस वन कॉमन लेंगे, तो यहाँ पे टू एम आ जाएगा और माइनस कॉमन लिया तो यहाँ पे प्लस माइनस साइन भी चेंज हो जाएंगे और यहाँ पे माइनस फाइव आ जाएगा। तो अब इसके दो फैक्टर्स बन जाएंगे, एक सेवन एम माइनस वन ये वाला और एक इन दोनों में से हम लिख लेंगे टू एम माइनस फाइव। या हम इस तरह भी कहते हैं कि two m minus five common, अंदर जो वैल्यू रह गई वो सेवन एम माइनस वन, या एक फैक्टर ये लिखते हैं या फिर इन दोनों में से एक फैक्टर लिख देते हैं। तो यही इसका आंसर होगा। इसके साथ ही ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है। इसके ट्वेल्व पार्ट्स थे और सारे पार्ट्स बिल्कुल सेम थे, सब में ही फैक्टर्स बनाने थे।